Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम GK GS के 300 महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्न को करेंगे जो आपके बिहार पुलिस एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं। पानीपत का दूसरा युद्ध कब और किसके मध्य हुआ था? तो पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था 5 नवंबर 1556 को अकबर और हेमू के बीच। पटचित्र किस राज्य की प्रसिद्ध चित्रकला है? तो ओडिशा की प्रसिद्ध चित्रकला है पटचित्र मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। खालसा की स्थापना किसने और कब की थी? तो गुरु गोविंद सिंह ने 1699 में खालसा की स्थापना की थी। गोल गुंबद कहाँ है? तो बीजापुर कर्नाटक में स्थित है गोल गुंबद। सांची के स्तूप को कब यूनेस्को के विश्व धरोहर में शामिल किया गया था? तो उन्नीस सौ नवासी में सांची के स्तूप को, जो मध्य प्रदेश में बेतवा नदी के किनारे है, इसे यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। अच्छा, यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी, जरा ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। सांची का स्तूप दोस्तों अशोक के द्वारा बनवाया गया था और यह मध्य प्रदेश में है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह है अजमेर राजस्थान में, और अजमेर को राजस्थान का हृदय कहते हैं। चौसा का युद्ध किसके मध्य और कब लड़ा गया था? तो चौसा का युद्ध हुआ था हुमायूं और शेरशाह के मध्य 1539 में हुआ था दोस्तों। जातक कथाओं का संबंध किससे है? तो गौतम बुद्ध के पूर्व जन्म से संबंधित है जातक कथा मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। इब्न बतूता किस देश का नागरिक था? तो मोरक्को का नागरिक था इब्न बतूता। दास वंश की स्थापना किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने दास वंश, और दास वंश को ही ममूलक वंश कहा गया है। तो ममूलक वंश की स्थापना किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने, और कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गौरी का गुलाम था। मुगल शासक अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो मुगल शासक अकबर का राज्याभिषेक हुआ था 14 फरवरी 1556 को हुआ था दोस्तों। कब हुआ था अकबर का राज्याभिषेक? तो 14 फरवरी 1556 को हुआ था। सांची का स्तूप किसने बनवाया था? तो अशोक ने बनवाया था। अभी मैंने दोस्तों इसके बारे में तुरंत बताया आपको कि सांची के स्तूप को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कब शामिल किया गया था, इसको ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। जामा मस्जिद का निर्माण कब पूरा हुआ था? सोलह सौ छप्पन में हुआ था और ये दिल्ली में है, जिसका निर्माण शाहजहां के द्वारा करवाया गया था। बुलंद दरवाजा को अकबर ने किस विजय के बाद बनवाया था? तो गुजरात विजय विजय के बाद बुलंद दरवाजा को अकबर ने बनवाया था और कब बनवाया था? तो पंद्रह सौ तिहत्तर में बनवाया था। दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है, तंजावुर में बृहदेश्वर हिंदू मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? राजा राजचोल के द्वारा करवाया गया था। संगाई त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो मणिपुर में मनाया जाता है संगाई त्योहार। चौथी बौद्ध संगीति किस राजा के काल में हुई थी? तो कनिष्क के काल में हुई थी दोस्तों। और कहाँ हुआ था? तो कुंडलवन कश्मीर में हुआ था चौथी बौद्ध संगीति।
प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तो ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में कि प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी। जोनबिल मेला किस राज्य में मनाया जाता है? तो असम में मनाया जाता है जोनबिल मेला। स्वर्ण मंदिर को किस सिख गुरु ने बनवाया था? तो गुरु अर्जुन देव ने स्वर्ण मंदिर को बनवाया था। कामाख्या मंदिर कहाँ स्थित है? तो गुवाहाटी में स्थित है कामाख्या मंदिर मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। दोस्तों, अगला प्रश्न हमारा है, देखो, गुरु नानक साहब का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो गुरु नानक साहब का जन्म हुआ तलवंडी में। तलवंडी किस देश में स्थित है ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। कब हुआ था? तो 1469 में गुरु नानक साहब का जन्म हुआ था। नादिर शाह ने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो 1739 में नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया था। मनोरा किला कहाँ स्थित है? तमिलनाडु के तंजावुर में मनोरा का किला स्थित है दोस्तों। दोस्तों, ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? शेरशाह सूरी ने बनवाया था ग्रैंड ट्रंक रोड। बुलंद दरवाजा किसने बनवाया था? तो अकबर ने बनवाया था बुलंद दरवाजा। बुलंद दरवाजा कहाँ है ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। हड़प्पा की खुदाई के समय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक कौन थे? तो सर जॉन मार्शल थे। हड़प्पा की खुदाई के समय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। अच्छा, पुरातत्व विभाग के प्रथम महानिदेशक कौन थे? अलेक्जेंडर कनिंघम थे। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? तो रखाल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की थी। मोहनजोदड़ो कौन से रिवर के किनारे था ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता का एक नगर है जिसे मृतकों का टीला भी कहा गया है। आगरा के किले का निर्माण किसने करवाया था? अकबर ने करवाया था। हॉर्नबिल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो नागालैंड में मनाया जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पहले किस स्थान को खोजा गया था? तो हड़प्पा को खोजा गया था 1921 में और मोहनजोदड़ो को 1922 में खोजा गया था। दोस्तों, हड़प्पा जो है ये रावी नदी के किनारे है और मोहनजोदड़ो जो है ये सिंधु नदी के किनारे है। काकतीय वंश का अंत किस वंश ने किया था? तो तुगलक वंश ने काकतीय वंश का अंत किया दोस्तों। और तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी? तो ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। प्रभावती गुप्ता किसकी पुत्री थी? चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी प्रभावती गुप्ता। दोस्तों, यक्षगान, यक्षगान किस राज्य का मुख्य लोक नृत्य है? तो कर्नाटक का मुख्य लोक नृत्य है यक्षगान दोस्तों। दिल्ली में सर्वप्रथम किसने बाजार नियंत्रण नीति को स्थापित की थी? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली में सर्वप्रथम बाजार नियंत्रण नीति को स्थापित की थी। एलिफेंटा फेस्टिवल, एलिफेंट फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो जयपुर में मनाया जाता है एलिफेंट फेस्टिवल दोस्तों। और जयपुर को पिंक सिटी बोला गया है। जयपुर राजस्थान की राजधानी है। राजस्थान में ही दोस्तों जोधपुर भी है। जोधपुर को बोला गया है ब्लू सिटी मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। अगला प्रश्न है, हैदराबाद स्थित चार मीनार किसने बनवाया था? तो कुली कुतुब शाह ने बनवाया था। चार मीनार हैदराबाद में स्थित है और इसका निर्माण कुली कुतुब शाह ने करवाया था। हैदराबाद दोस्तों मूसी नदी के किनारे है। घूमर नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो राजस्थान से संबंधित है घूमर नृत्य। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद शासक कौन बना था दोस्तों? तो दोस्तों समुद्रगुप्त। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद शासक कौन बना? तो समुद्रगुप्त बना था। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? महावीर थे जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर। दोस्तों जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे ये बताओ आप कमेंट बॉक्स में। इब्न बतूता किसके शासनकाल में आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में इब्न बतूता आया था। दोस्तों इब्न बतूता किस देश का था? मैंने तुरंत कुछ देर पहले आपको बताया है, ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। लिंगराज मंदिर किस शैली में बना हुआ है? तो लिंगराज मंदिर दोस्तों नागर शैली में बना हुआ है। कौन से राज्य में लिंगराज मंदिर है ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। बराक घाटी किस राज्य में है? असम में है बराक घाटी। नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण किसने करवाया था? तो कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण करवाया था। कुचिपुड़ी किस राज्य से संबंधित है? तो आंध्र प्रदेश से संबंधित है दोस्तों कुचिपुड़ी। मेरे दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय चेरी ब्लॉसम महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो मेघालय में मनाया जाता है। ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो ढाई दिन का झोपड़ा कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। दोस्तों ढाई दिन का झोपड़ा है कहाँ पर, ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? पटियाला में हुआ था अमीर खुसरो का जन्म मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध जो हुआ था ये बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो 21 अप्रैल 1526 को हुआ था। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, मैंने अभी तुरंत बताया था आपको कि पानीपत की द्वितीय युद्ध कब हुई थी, तो ये आप बताओ कब हुई थी। ख्वाजा मोइजुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ है? तो अजमेर में है। एलोरा की गुफा का निर्माण किसने करवाया था? तो राष्ट्रकूट वंशों के द्वारा एलोरा की गुफा का निर्माण करवाया गया था। सबरीमाला मंदिर किस राज्य में स्थित है? केरल में स्थित है सबरीमाला मंदिर दोस्तों। भारत की में भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी। किस संविधान संशोधन के तहत मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया दोस्तों? बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। इसके तहत दोस्तों मौलिक कर्तव्य को भारतीय संविधान के भाग चार के क और अनुच्छेद इक्यावन के क में जोड़ा गया। विधान परिषद को समाप्त करने वाला और पुनः सृजन करने वाला राज्य कौन है? तो आंध्र प्रदेश दोस्तों। देखो विधान परिषद सीट दोस्तों छह राज्यों में है। उत्तर प्रदेश में है, उसके बाद दोस्तों महाराष्ट्र में है, बिहार में है, कर्नाटक में है, आंध्र प्रदेश में है और तेलंगाना में है। तो विधान परिषद सीटें कितनी राज्य में है दोस्तों? है छह राज्यों में है, जिसमें आंध्र प्रदेश दोस्तों विधान परिषद को समाप्त कर किया था, फिर से पुनः इसको सृजन किया आंध्र प्रदेश ने। अच्छा, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। प्रस्तावना में स्वतंत्र प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का सिद्धांत लिया गया है किस देश से? तो फ्रांस की क्रांति से लिया गया है। अनुच्छेद 12 से 35 का संबंध है मूल अधिकार से दोस्तों। मूल अधिकार जो है ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है और मूल कर्तव्य जो है ये रूस के संविधान से लिया गया है। दोस्तों, राजमन्नार समिति की स्थापना कब हुई थी? 1970 में राजमन्नार समिति की स्थापना हुई थी। आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? 22 भाषाओं का उल्लेख है आठवीं अनुसूची में दोस्तों। भगवान बुद्ध को ज्ञान प्राप्त कहाँ हुआ था? तो बोध गया में भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। पंजाब भाषा की लिपि कौन सी है? गुरुमुखी लिपि दोस्तों। और गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किसने किया था ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो कन्याकुमारी जो है ये भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा है। वैसे भारत का दूरस्थ दक्षिणतम बिंदु जो आपका है ये कौन सा है? तो इंदिरा पॉइंट या पिग्मेलियन पॉइंट है दोस्तों। दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो मधुमेह यानी कि डायबिटीज के उपचार में होता है। बिहू जो है ये असम का मुख्य लोक नृत्य है। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो विटामिन सी जो है ये आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? विलियम बेंटिंक दोस्तों। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Lord William Bentinck. कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? तो चीन में हुआ था कागज का आविष्कार। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था गौतम बुद्ध के बचपन का नाम दोस्तों। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? विटामिन ए की कमी से होती है। पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तमिलनाडु का त्यौहार है दोस्तों पोंगल। मेरे प्यारे दोस्तों, गिद्धा और भांगड़ा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो पंजाब का लोक नृत्य है। अच्छा, घूमर किस राज्य का है? मैंने तुरंत बताया आपको था अभी, तो आप बताओ कमेंट बॉक्स में कि घूमर जो है ये किस राज्य का लोक नृत्य है। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? जॉनी लेगी बेयर्ड अर्थात जे एल बेयर्ड ने टेलीविजन का आविष्कार किया था। भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? राजिया सुल्तान दोस्तों, जो इल्तुतमिश की बेटी थी, ये भारत की पहली महिला शासिका थी। दोस्तों मछली की मछली किसकी सहायता से सांस लेता है? तो मछली गलफरों की सहायता से सांस लेता है। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ था? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड दोस्तों ये हुआ था कहाँ पर? तो पंजाब के अमृतसर में हुआ था। और कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। सार्ड्स की हत्या किसने की थी? भगत सिंह के द्वारा सार्ड्स की दोस्तों हत्या कर दी गई थी। एक अंग्रेज थे सार्ड्स, जिन, जिनकी हत्या किसने की थी? तो भगत सिंह ने की दोस्तों। और पंजाब केसरी के नाम से जानते हैं लाला लाजपत राय को।
दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन में ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो मंगल पांडे ने दोस्तों अपना बलिदान सबसे पहले दिया था। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजिनी नायडू दोस्तों, सरोजिनी नायडू भारत की पहली महिला राज्यपाल थी और यह उत्तर प्रदेश से ही भारत की पहली महिला राज्यपाल बनी थी। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाले महिला का नाम क्या है दोस्तों? संतोष यादव। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो मूल शंकर दोस्तों, क्या नाम था? स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम तो मूल शंकर। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने दिया था। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने। वास्को डी गामा भारत कब आया था? तो चौदह सौ अंठानवे को वास्को डी गामा जो है ये भारत आया था। दोस्तों, वास्को डी गामा किस देश का निवासी था? दोस्तों तो ये पुर्तगाल का निवासी था वास्को डी गामा। हवा महल कहाँ स्थित है? जयपुर में स्थित है हवा महल। और जयपुर को बोलते हैं दोस्तों, जयपुर को क्या बोला गया? Pink city. और दोस्तों किसे कहा गया है ब्लू सिटी? दोस्तों राजस्थान के किस शहर को जानते हैं ब्लू सिटी के नाम से? ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। जयपुर की चार दीवारी को 2019 में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी शामिल किया गया था। सिख धर्म की स्थापना किस सिख गुरु को माना जाता है? तो गुरु नानक ने दोस्तों सिख धर्म की स्थापना की थी। सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? बैसाखी है सिखों का प्रमुख त्यौहार। लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा गया है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा गया है लौह पुरुष। नेताजी किस महापुरुष को कहा गया है? तो सुभाष चंद्र बोस को कहा गया है दोस्तों नेताजी। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम क्या है? तो विजय घाट है दोस्तों। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री का समाधि स्थल का नाम क्या है? विजय घाट। अच्छा, महात्मा गांधी की समाधि स्थल का नाम दोस्तों क्या है? तो ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। महाभारत के रचयिता कौन थे? महर्षि वेदव्यास थे महाभारत के रचयिता दोस्तों। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी थी? चाणक्य के द्वारा या कौटिल्य के द्वारा लिखा गया था अर्थशास्त्र नामक पुस्तक दोस्तों। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री ने दोस्तों जय जवान जय किसान का नारा दिया था। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? लाल बहादुर शास्त्री ने। लाल बहादुर समाधि, लाल बहादुर के समाधि स्थल का नाम क्या है? तो विजय घाट दोस्तों, जो कहाँ है? दिल्ली में है मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। दोस्तों अगला प्रश्न है, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन थी? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष। और अस्थायी अध्यक्ष कौन थी? तो सच्चिदानंद सिन्हा। अर्थशास्त्र के जनक कौन है दोस्तों? एडम स्मिथ हैं अर्थशास्त्र के जनक। किस पुस्तक में अर्थशास्त्र को धन का विज्ञान कहा गया है? तो द वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक में अर्थशास्त्र को धन का विज्ञान कहा गया है। और ये जो द वेल्थ ऑफ नेशन है ये कब प्रकाशित हुई थी? सत्रह सौ छिहत्तर में ये द वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक को प्रकाशित किया गया था मेरे प्यारे दोस्तों।
दोस्तों, क्या उत्पाद करना है, कितना करना है तथा किस कीमत पर बेचना है, क्या उत्पाद करना है, कितना करना है तथा किस कीमत में बेचना है, यह निर्धारण अगर बाजार करती है, इसका निर्धारण अगर बाजार करती है तो उसे कौन सा अर्थव्यवस्था कहते हैं? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं। और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का उदय जो हुआ था वो एडम स्मिथ की पुस्तक the wealth of nation में हुआ था। दोस्तों, अगला प्रश्न हमारा है, राज्य अर्थव्यवस्था का अन्य नाम क्या है? राज्य अर्थव्यवस्था का अन्य नाम है सामाजिक अर्थव्यवस्था और केंद्रीय केंद्रीकृत नियोजित अर्थव्यवस्था। सही कर लेना यहाँ पर। देखो, सामाजिक अर्थव्यवस्था और केंद्रीकृत नियोजित अर्थव्यवस्था जो है ये राज्य अर्थव्यवस्था का अन्य नाम है। वेल्शेविक क्रांति कब हुई? 1917 में हुई थी वेल्शेविक क्रांति। राज्य अर्थव्यवस्था का सिद्धांत किसने दिया था? तो कार्ल मार्क्स ने दिया था राज्य अर्थव्यवस्था का सिद्धांत। मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन है? तो फ्रांस है मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाने वाला दुनिया का पहला देश। दोस्तों, फ्रांस की राजधानी क्या है? पेरिस। फ्रांस के राष्ट्रपति कौन है? इमैनुअल मैक्रो। और फ्रांस के प्रधानमंत्री कौन है दोस्तों, ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। फ्रांस में ही दोस्तों एफिल टावर है। अभिजीत बनर्जी को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? देखो, अभिजीत बनर्जी भारतीय मूल के थे। भारतीय मूल के दो व्यक्ति अभिजीत बनर्जी और अमर्त्य सेन को दिया गया है अभी तक अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। तो अभिजीत बनर्जी को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कब दिया गया? 2019 में। और अमर्त्य सेन को दिया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में। दोस्तों, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? 1969 में। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कब से दिया जा रहा है? तो 1969 से दिया जा रहा है। वैसे नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो 1901 में हुई थी नोबेल पुरस्कार की शुरुआत। नोबेल पुरस्कार दोस्तों अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर दिया जाता है। अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था। किसने कहा था पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को सामाजिक अर्थव्यवस्था की ओर कदम बढ़ाना चाहिए? किसने कहा था कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को सामाजिक अर्थव्यवस्था की ओर कदम बढ़ाना चाहिए? तो जॉन मेनार्ड कीन्स ने कहा था। उदारीकरण का सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों? डॉक्टर मनमोहन सिंह ने उदारीकरण का सिद्धांत दिया था। किसने कहा था आर्थिक विकास गरीबों के विरुद्ध लड़ाई है? तो महबूब उल हक ने कहा था कि आर्थिक विकास जो है ये गरीबों के विरुद्ध दोस्तों क्या है? तो लड़ाई है। कौन सा क्षेत्र मुख्य रूप से कच्चे माल पर निर्भर करता है? तो अर्थशास्त्र में दोस्तों कौन सा ऐसा क्षेत्र है जो मुख्य रूप से कच्चे माल पर निर्भर करता है? तो द्वितीय क्षेत्र दोस्तों। और किस क्षेत्र को रेड कॉलर जॉब के नाम से जानते हैं? प्राथमिक क्षेत्र को रेड कॉलर जॉब के नाम से जानते हैं दोस्तों। रेड कॉलर जॉब के नाम से जानते हैं किसे? तो प्राथमिक क्षेत्र को जानते हैं। कौन सा क्षेत्र प्रत्यक्ष रूप से पर्यावरण पर निर्भर करता है? अर्थशास्त्र में कौन सा ऐसा क्षेत्र है जो प्रत्यक्ष रूप से पर्यावरण पर निर्भर करता है? तो प्राथमिक क्षेत्र दोस्तों। देखो, प्राथमिक क्षेत्र में क्या आ जाएगा? तो कृषि आ जाएगा, मत्स्य आ जाएगा और पशुपालन आ जाएगा। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? तृतीय क्षेत्र का। और तृतीय क्षेत्र को ही कहते हैं सेवा क्षेत्र दोस्तों।
किस क्षेत्र को सेवा क्षेत्र के नाम से जानते हैं? तो तृतीय क्षेत्र को बोलते हैं सेवा क्षेत्र। और तृतीय क्षेत्र का उदाहरण हो जाएगा व्यापार, होटल, परिवहन, वित्तीय सेवाएं, चिकित्सा, लोक प्रशासन इत्यादि आ जाएगा तृतीय क्षेत्र में। दोस्तों, किस क्षेत्र को गोल्ड कॉलर जॉब के नाम से जानते हैं? तो पंचम क्षेत्र को गोल्ड कॉलर जॉब के नाम से जानते हैं। दोस्तों, अगला प्रश्न है, कम से कम संभावित संसाधनों के साथ अधिकतम संभावित लाभ प्राप्त करना क्या कहलाता है? चक्रीय अर्थव्यवस्था कहलाता है। कम से कम संभावित संसाधनों के साथ अधिकतम संभावित लाभ प्राप्त करना क्या कहलाता है? चक्रीय अर्थव्यवस्था कहलाता है। राष्ट्रीय आय की प्रथम गणना किसके द्वारा की गई थी? दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी। राष्ट्रीय आय की प्रथम गणना जो की गई थी वो किसके द्वारा की गई थी? दादा भाई नौरोजी के द्वारा राष्ट्रीय आय की पहली बार दोस्तों गणना की गई थी। राष्ट्रीय आय की प्रथम गणना कब की गई थी? अठारह सौ अड़सठ में किया गया था। और किसके द्वारा किया गया था? दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। और प्रति व्यक्ति आय बीस रुपया निकल गया था दोस्तों। राष्ट्रीय आय समिति की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनचास में। राष्ट्रीय आय समिति के अध्यक्ष कौन थे? पीसी महालनोबिस दोस्तों। कौन थे राष्ट्रीय आय समिति के अध्यक्ष? तो पीसी महालनोबिस थी। राष्ट्रीय आय के आय के आंकड़े का वित्तीय वर्ष क्या होता है? तो एक अप्रैल से इकतीस मार्च दोस्तों। राष्ट्रीय आय के आंकड़े का वित्तीय वर्ष क्या होता है? एक अप्रैल से इकतीस मार्च। राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना कब हुई? दो मई उन्नीस सौ इक्यावन को राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना हुई दोस्तों। और राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। दोस्तों, वर्तमान में किस राज्य की औसत प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? तो गोवा की दोस्तों प्रति व्यक्ति आय जो आपका है वो सर्वाधिक है। गोवा की राजधानी क्या है? पणजी। गोवा के मुख्यमंत्री और राज्यपाल के बारे में आप बताओ कमेंट बॉक्स में दोस्तों। दोस्तों, अगला प्रश्न है, वर्तमान में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय कम है? तो बिहार की। सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो उनतीस जून को मनाया जाता है सांख्यिकी दिवस दोस्तों। पीसी महालनोबिस की जयंती पर मनाया जाता है सांख्यिकी दिवस मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। दोस्तों, विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? 20 अक्टूबर को। राष्ट्रीय आय के लेखांकन का जन्मदाता कौन है? साइमन कुजनेट्स। राष्ट्रीय आय के लेखांकन का जन्मदाता कौन है? साइमन कुजनेट्स है। दोस्तों, प्लान्ड इकोनॉमी ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखा है? Planned planned economy of India पुस्तक जो लिखा गया है ये एम विश्वेश्वरैया के द्वारा लिखा गया था। ये प्रकाशित कब हुआ था? 1934 में। एम विश्वेश्वरैया ने लिखा था प्लान्ड इकोनॉमी ऑफ इंडिया दोस्तों। दोस्तों, फिक्की के द्वारा राष्ट्रीय योजना आयोग की मांग कब की गई थी? 1934 में की गई थी। फिक्की के द्वारा राष्ट्रीय योजना आयोग की मांग कब की गई? 1934 में। फिक्की का फुल फॉर्म है federation of Indian chambers of commerce and industry. और फिक्की का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। फिक्की की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई। कब हुई फिक्की की स्थापना दोस्तों? तो उन्नीस सौ सत्ताईस में। आप बताओ कमेंट बॉक्स में दोस्तों कि फिक्की के वर्तमान में चेयरमैन कौन है, इसका जवाब दे दो आप कमेंट बॉक्स में। गांधीवादी योजना 1944 में किसने प्रस्तुत किया था? तो श्रीमन नारायण अग्रवाल ने प्रस्तुत किया था। 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने राष्ट्रीय नियोजन समिति की मांग किसकी अध्यक्षता में की थी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में दोस्तों राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी ने राष्ट्रीय नियोजन समिति की मांग की थी। और कब की थी? 1938 में। अध्यक्ष कौन थे जिसने मांग किया था? जवाहरलाल नेहरू। सर्वोदय योजना कब की स्थापना कब हुई थी? 1950 में हुई थी। सर्वोदय योजना की शुरुआत किसने की थी? जयप्रकाश नारायण ने। योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? गुलजारी लाल नंदा थे दोस्तों योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष। मेरे प्यारे लाल एवं लालियो, योजना आयोग के अंतिम उपाध्यक्ष कौन थे? मोंटेक सिंह अहलूवालिया। दोस्तों देखो, योजना आयोग की स्थापना केसी नियोगी की सिफारिश पर की गई थी 15 मार्च 1950 को। योजना आयोग कैसी संस्था है? गैर संवैधानिक निकाय है योजना आयोग। दोस्तों देखो, योजना आयोग के अंतिम उपाध्यक्ष कौन थे? मोंटेक सिंह अहलूवालिया थे, क्योंकि इसके बाद योजना आयोग का नाम दोस्तों नीति आयोग कर दिया गया और नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई थी। तो देखो दोस्तों, योजना आयोग को कब समाप्त कर दिया गया? 15 अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किला से योजना आयोग को समाप्त करने की घोषणा की थी। देखो, national institute for transforming India अर्थात दोस्तों नीति आयोग, नीति का फुल फॉर्म है national institute for transforming India की स्थापना कब हुई? 1 जनवरी 2015 को दोस्तों हुई। इसके अध्यक्ष कौन है दोस्तों? तो प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। इसके उपाध्यक्ष संजय बेई हैं और इसके सीईओ कौन हैं? तो we we are Subrahmanyam जो हैं ये नीति आयोग के सीईओ हैं दोस्तों। दोस्तों आर्थिक नियोजन को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया था? तो रूस ने अपनाया, पूर्व सोवियत संघ ने अपनाया था। आठ उद्योगपति द्वारा बॉम्बे प्लान कब शुरू किया गया? 1944 में शुरू किया गया था। बॉम्बे प्लान किसके द्वारा पेश किया गया था दोस्तों? था बॉम्बे प्लान किसके द्वारा दिया गया था? तो सर आदेश्वरी दलाल के द्वारा बॉम्बे प्लान दोस्तों दिया गया था। इसके द्वारा आदेश्वरी दलाल के द्वारा दिया गया था बॉम्बे प्लान। दोस्तों देखो, प्रथम पंचवर्षीय योजना के कार, का कार्यकाल क्या क्या था दोस्तों? उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन। और प्रथम पंचवर्षीय योजना कौन से मॉडल पर आधारित था? हेरोल्ड डोमर मॉडल पर आधारित था। प्रथम पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? कृषि। और प्रथम पंचवर्षीय योजना में भाखरा नांगल परियोजना और दामोदर नदी घाटी परियोजना की स्थापना हुई थी। तो सबसे महत्वपूर्ण दोस्तों ये है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना में प्राथमिकता क्या थी? कृषि की थी। और मॉडल क्या था? हेरोल्ड डोमर मॉडल पे आधारित था। देखो दोस्तों, द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो 1956 से 1961 तक चली थी, ये पीसी महालनोबिस के मॉडल पर आधारित था। प्राथमिकता था उद्योग का विकास करना। राउरकेला, भिलाई, दुर्गापुर इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई। राउरकेला दोस्तों छत्तीसगढ़ में है। भिलाई दोस्तों कहाँ है? राउरकेला दोस्तों कहाँ है? ओडिशा में दोस्तों, सॉरी दोस्तों, राउरकेला ओडिशा में है, भिलाई छत्तीसगढ़ में है और दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में है। चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स की स्थापना हुई। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की स्थापना हुई किस पंचवर्षीय योजना में? द्वितीय पंचवर्षीय योजना में। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना का मॉडल क्या था? पीसी महालनोबिस मॉडल।
दोस्तों, तृतीय पंचवर्षीय योजना 1961 से उन्नीस सौ छियासठ तक चली थी। प्राथमिकता इसमें था कृषि और उद्योग दोनों। दोस्तों देखो, इस तृतीय पंचवर्षीय योजना में दोस्तों स्थापना की गई थी 1964 में सोवियत संघ की सहायता से बोकारो आयरन इंडस्ट्री की, बोकारो आयरन इंडस्ट्री की स्थापना की गई थी 1964 में तृतीय पंचवर्षीय योजना के दौरान रूस की सहायता से। ये योजना जो हुआ तृतीय पंचवर्षीय योजना, ये असफल रहा था। क्यों? तो चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ में हुआ था और पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था, जिस कारण से। हरित क्रांति के जनक कौन है? नॉर्मन ई बोरलॉन्ग है। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? तो एम एस स्वामीनाथन है भारत में हरित क्रांति के जनक दोस्तों। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना जो 1969 से 1974 तक चली थी, ये डी आर गाडगिल मॉडल पर आधारित था और इस चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में ऑपरेशन फ्लड अर्थात श्वेत क्रांति की शुरुआत हुई थी। और भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन है? डॉक्टर वर्गीज कुरियन है भारत में श्वेत क्रांति के जनक दोस्तों। पांचवी पंचवर्षीय योजना 1974 से 1979 तक चली थी। इसका उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता लाना। इसमें दोस्तों एक योजना शुरू किया गया था, काम के बदले अनाज योजना। इसे प्राथमिकता दी गई थी कृषि की। और मेक इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत दोस्तों कब हुई थी? 25 सितंबर 2014 को मेक इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी दोस्तों। दोस्तों छठी पंचवर्षीय योजना जो दोस्तों इसका कार्यकाल कब से कब तक है? तो 1980 से 1985 तक दोस्तों छठी पंचवर्षीय योजना कार्यकाल है और छठी पंचवर्षीय योजना आगत निर्गत मॉडल पे आधारित है। सातवीं पंचवर्षीय योजना दोस्तों उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ नब्बे तक चला दोस्तों, और ये मॉडल था जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल। इसमें योजना जवाहर रोजगार योजना की शुरुआत हुई और सातवीं पंचवर्षीय योजना में नारा दिया गया था भोजन, काम और उत्पादन। भोजन, काम और उत्पादन का नारा कौन से पंचवर्षीय योजना में दिया गया? तो सातवीं पंचवर्षीय योजना में दिया गया था मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों अगला प्रश्न है, कौन सी गरीबी यह स्पष्ट करती है कि विभिन्न आयोगों के बीच कितनी विषमता है? कौन सी गरीबी यह स्पष्ट करती है कि विभिन्न आयो, आयोगों के बीच कितनी विषमता है? तो सापेक्ष गरीबी। बुनियादी आवश्यकता जैसे भोजन, सुरक्षित और पे भोजन, सुरक्षित पेयजल, सुरक्षित पेयजल, सही करें ना, सुरक्षित पेयजल इत्यादि का अभाव हो तो यह गरीबी किस, यह कौन सी गरीबी के अंतर्गत आएगी? तो निरपेक्ष गरीबी के अंतर्गत आएगी दोस्तों। दोस्तों फिर से एक बार मैं बोल दे रहा हूँ, बुनियादी आवश्यकता जैसे भोजन, सुरक्षित पेयजल इत्यादि का अभाव हो तो यह कौन सी गरीबी के अंतर्गत आएगी? निरपेक्ष गरीबी के अंतर्गत आएगी। दोस्तों देखो, भारत में गरीबी मापन हेतु संबंधित समितियां आई थी, जैसे कि डॉक्टर वाई के अलग समिति की स्थापना कब हुई? 1977 में। लकड़ावाला समिति की स्थापना कब हुई? 1989 में। सुरेश तेंदुलकर समिति की स्थापना कब हुई? 2009 में। सी रंगराजन समिति की स्थापना कब हुई दोस्तों? तो 2012 में सी रंगराजन समिति की स्थापना हुई। Poverty and un British rule in India के लेखक कौन है?
Poverty and un British rule in India के लेखक कौन है? तो दादा दादा भाई नौरोजी के द्वारा लिखा गया था poverty and un British rule in India. Annapurna योजना की शुरुआत कब हुई? 2 अक्टूबर 2000 को अन्नपूर्णा योजना की शुरुआत हुई थी, जिसका उद्देश्य था रोटी की व्यवस्था करना। और ये कहाँ शुरू हुआ दोस्तों? सिखोरा ग्राम गाजियाबाद में यह शुरू हुआ था, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में है दोस्तों। देखो, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना नरेगा, नरेगा की शुरुआत कब हुई? 2 फरवरी 2006 को नरेगा की शुरुआत हुई। कहाँ पर दोस्तों शुरू हुआ था? तो अनंतपुर गांव बांदावाला आंध्र प्रदेश में शुरू हुआ। और इसका नाम दोस्तों महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना दोस्तों कब किया गया? तो 2 अक्टूबर 2009 को किया गया था। दोस्तों इसको क्रियान्वयन कौन करता है? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा नरेगा का क्रियान्वयन किया जाता है। दोस्तों केंद्र एवं राज्य का वित्तीय सहयोग इसमें कितना होता है? तो केंद्र और राज्य का वित्तीय सहयोग जो होता है दोस्तों मनरेगा में, वो क्या होता है दोस्तों? तो याद रखना नब्बे अनुपात दस का होता है सहयोग दोस्तों। दोस्तों देखो इसका उद्देश्य क्या है? तो प्रत्येक परिवार को वित्तीय वर्षों में सौ दिनों का रोजगार देना। और महिला की भागीदारी कितनी है दोस्तों नरेगा में? तो तैंतीस प्रतिशत है दोस्तों। दोस्तों अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारत की निर्धनता रेखा या गरीबी रेखा का निर्धारण कौन करता है? नीति आयोग करता है। वर्तमान में भारत की निर्धनता रेखा या गरीबी रेखा का निर्धारण कौन करता है? तो नीति आयोग करता है। दोस्तों अब कुछ महत्वपूर्ण और भी प्रश्न हैं, जैसे कि डिजिटल इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई? 21 अगस्त 2014 को हुई। प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत कब हुई? 28 अगस्त 2014 को हुई। स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत कब हुई? 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत हुई। फास्टैग कब शुरू हुआ? 31 अक्टूबर 2014 को। मिशन इंद्रधनुष टीकाकरण कब शुरू हुआ? 25 दिसंबर 2014 को। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 22 जनवरी 2015 को। सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत 22 जनवरी 2015 को हुई। स्टार्टअप इंडिया की शुरुआत 16 जनवरी 2016 को हुई थी। स्टार्टअप इंडिया की शुरुआत दोस्तों। सेतु भारतम योजना की शुरुआत 4 मार्च 2016 को हुई। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत 1 मई 2016 को हुई। नमामि गंगे योजना की शुरुआत 7 जुलाई 2016 को हुई। उड़ान योजना दोस्तों, उड़ान मतलब पूरे देश का हर नागरिक उड़ान योजना की शुरुआत हुई थी 27 अप्रैल 2017 को मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। दोस्तों आप बता दो कि फास्टैग भारत में कब शुरू किया गया, इसका जवाब दे दो आप कमेंट बॉक्स में। राष्ट्रीय मत्स्य उद्योग विकास बोर्ड का हेडक्वार्टर कहाँ है? हैदराबाद में। राष्ट्रीय चावल शोध संस्थान कहाँ है? कटक में। भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान दोस्तों कहाँ है? भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ है मेरे प्यारे लाल एवं लालियों? तो करनाल में है। भारतीय गन्ना प्रजनन संस्थान कहाँ है? कोयम्बटूर में। कॉफी अनुसंधान केंद्र कहाँ है दोस्तों? तो चिकमंगलूर में है कॉफी अनुसंधान केंद्र। दोस्तों आप बता दो कि भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कहाँ है, इसका जवाब दे दो आप कमेंट बॉक्स में। दोस्तों ये था आज का आपका महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो आपके किसी भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जानकारी कैसी लगी इसका फीडबैक दोस्तों आप अवश्य कमेंट बॉक्स में देना।
Thank you so much मेरे प्यारे लाल एवं लालियों।